agar aapne IPPB mobile banking se India post payment bank account open किया है और money transfer नहीं हो रहा है, transaction failed हो जाता है। कभी आपके सामने इस तरह का एरर आता है तो कभी आपके सामने इस तरह का एरर आ जाता है। सो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपने ऑनलाइन अकाउंट ओपन किया है तो किस तरीके से IPPB mobile banking से money transfer कर सकते हैं, पैसा निकाल सकते हैं। और अगर आप इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, कंप्लीट वॉच करेंगे तो आपको बोनस टिप भी मिलेगा, जिससे कि आपके सामने इस तरह का एरर कभी नहीं आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, india post payment bank का जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है IPPB mobile banking, इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। Then यहाँ पर MPIN inter करेंगे तो आप india post payment bank का जो मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन है उसमें लॉगिन हो जाएंगे। इस पर क्लिक करके आप बैलेंस चेक कर सकते हैं। लेकिन दिक्कत कब आती है कि जब हम इसमें पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो पैसा सेंड नहीं होता है। यहाँ पर मैं एग्जांपल के तौर पर मैं QR code scan करके पैसा सेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर मेरे पास एक QR code है, मैं इसको स्कैन कर लेता हूँ। Then यहाँ पर आपको क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर अमाउंट इंटर करेंगे, उसके बाद यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर आपको एक मरतबा कन्फर्म कर लेना है और यहाँ पर कन्फर्म पर क्लिक कर देना है। तो आपके मोबाइल नंबर पर OTP जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर इंटर करना है। OTP enter करने के बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए transaction failed हो गया, transaction not permitted to cardholder. ठीक है, तो यहाँ पर आपको गो टू होम पर क्लिक कर देना है। तो आप जब तक full KYC नहीं करेंगे आपके सामने एरर आते जाएगा और आप पैसा सेंड नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास 675 रुपया फंसा हुआ है, मुझे इस पैसा को निकालना है और मैंने full KYC नहीं किया है तो ये मेरा जो पैसा है यहाँ पर फंस गया है, पैसा नहीं निकाल रहा है। लेकिन यहाँ पर मैं एक ट्रिक आपको बताता हूँ, इस ट्रिक को फॉलो करके काफ़ी आसानी के साथ मैं इस पैसा को निकाल सकता हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना है, थोड़ा नीचे आना है। तो यहाँ पर देखिए रुपये डेबिट कार्ड का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then आपके सामने india post payment bank का वर्चुअल डेबिट कार्ड आ जाएगा। तो india post payment bank का वर्चुअल डेबिट कार्ड लेने के लिए आपको क्या क्या करना होगा, इस पर मैंने कंप्लीट वीडियो बना दिया है, वो वीडियो आई बटन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप india post payment bank का जो वर्चुअल डेबिट कार्ड है उसको निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से निकाल लेना है। और उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर देखिए व्यू कार्ड डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको MPIN inter करना है, जो भी आपने MPIN set किए हैं। MPIN enter करने के बाद कन्फर्म पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने india post payment bank का जो वर्चुअल डेबिट कार्ड है उसका पूरा डिटेल्स आ जाएगा। यही सबसे इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर कार्ड नंबर शो हो रहा है जो कि 16 डिजिट का है, यहाँ पर CVV number और यहाँ पर एक्सपायरी मंथ और ईयर, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। आपको यहाँ पर इसको नोट डाउन कर लेना है। india post payment bank का जो ATM card है उसका डिटेल्स निकालने के बाद आपको क्या करना है, फ़ोन पे या फिर गूगल पे या फिर पेटीएम को ओपन करना है। यहाँ पर मैं एग्जाम्पल के तौर पर पेटीएम को ओपन कर लेता हूँ।
Then यहाँ पर आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर देखिए पेटीएम वॉलेट का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। Then आपके सामने इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा। यहाँ पर देखिए पेटीएम वॉलेट में अभी जीरो बैलेंस है, एक भी रुपया नहीं है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, india post payment bank से जितना रुपया आप निकालना चाहते हैं, जितना रुपया आप ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, उतना रुपया यहाँ पर इंटर करेंगे। तो उस india post payment bank में मेरा 675 रुपया था, तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, 650 रुपया इंटर कर देता हूँ। उसके बाद आपको प्रोसीड टू एड, इस पर आपको क्लिक कर देना है। Then यहाँ पर आपको क्या करना है, सेकेंड ऑप्शन चूज़ कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए UPI, credit, debit card and net banking, इसको आपको चूज़ कर लेना है और यहाँ पर ऐड पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे। तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है डेबिट एंड क्रेडिट कार्ड, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको india post payment bank का जो ATM card आपने निकाला है उसका डिटेल्स आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर कार्ड नंबर फिल करेंगे जो कि 16 नंबर का रहता है। यहाँ पर एक्सपायरी मंथ और ईयर फिल करेंगे और यहाँ पर CVV number fill करेंगे। तो यहाँ पर ATM card का पूरा डिटेल्स फिल करने के बाद आपको क्या करना है, पे पर क्लिक कर देना है। Then India post payment bank की तरफ से आपके मोबाइल नंबर पर OTP जाएगा, उस OTP को आपको यहाँ पर इंटर करना है। देखिए OTP आ चुका है india post payment bank की तरफ से 588138। उसके बाद आपको सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर थोड़ा प्रोसेसिंग होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सक्सेसफुली पैसा ऐड हो गया है, ठीक है। यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ। तो पेटीएम वॉलेट में ज़ीरो बैलेंस था, अभी देखिए 650 रुपया ऐड हो गया है। अब मैं इसको ट्रांसफ़र करके दिखा देता हूँ बैंक में। यहाँ पर देखिए ट्रांसफ़र टू बैंक, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। Then यहाँ पर अमाउंट इंटर करेंगे, जितना रुपया आप पेटीएम वॉलेट से बैंक अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं। यहाँ पर मैं पूरा इंटर कर देता हूँ 650 रुपया। उसके बाद प्रोसीड। Then यहाँ पर पहले बैंक को ऐड करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पर ऐड न्यू पर क्लिक करके नया अकाउंट को ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर पहले ऐड करके रखा हुआ है, तो यहाँ पर मैं इन दोनों में से किसी पर क्लिक कर देता हूँ, ठीक। तो यहाँ पर देखिए कितना रुपया सेंड होगा, 650 रुपया। और चार्ज एक भी रुपया नहीं है, ठीक है। यानी वॉलेट से बैंक में पैसा ट्रांसफ़र करने का जो चार्ज है बिल्कुल 0 रुपया है, एक भी चार्ज नहीं कटेगा। उसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए वॉलेट से बैंक अकाउंट में पैसा आ गया है। यहाँ पर देखिए बैंक की तरफ से मैसेज भी आ गया। यहाँ पर मैं आपको पेटीएम पेमेंट बैंक का स्टेटमेंट भी निकाल के दिखा देता हूँ ताकि आपको यकीन हो जाए कि वॉलेट से बैंक में पैसा आ गया है, ठीक है। यहाँ पर मैं पेटीएम बैंक पर क्लिक कर देता हूँ। Then यहाँ पर पासकोड इंटर करेंगे।
और यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको बैलेंस पर क्लिक करना है। Then थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पर देखिए 650 रुपया फ़िलहाल अभी ऐड हुआ, ठीक है। अब मैं आपको IPPB mobile banking open करके दिखा देता हूँ। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ, यहाँ पर MPIN enter करके लॉगिन हो जाता हूँ। तो यहाँ पर मैं बैलेंस चेक करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर 675 रुपया था, मैंने यहाँ पर 650 रुपया निकाल लिया, तो यहाँ पर 25 रुपया बचा। यहाँ पर मिनी स्टेटमेंट पर क्लिक करके स्टेटमेंट भी दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए 650 रुपया डेबिट हुआ है, ठीक है। तो अगर आपने ऑनलाइन अकाउंट ओपन किया है और फुल KYC नहीं किया है तो इस तरीके से ATM card के डिटेल से India post payment bank से पैसा निकाल सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया है, अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करेंगे, लास्ट तक देखेंगे तो आपको बोनस टिप भी मिलेगा, जिससे कि आपके सामने इस तरह का जो एरर आता है कभी नहीं आएगा। तो अगर आपने ऑनलाइन अकाउंट ओपन किया है और फुल KYC नहीं किया है तो जब भी पैसा ट्रांसफ़र करेंगे, चाहे UPI ID के थ्रू हो, चाहे मोबाइल नंबर के थ्रू हो, चाहे QR code scan करके हो, चाहे किसी के अकाउंट में पैसा ट्रांसफ़र करना हो, आपके सामने इस तरह का एरर आ जाएगा और आप पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। भले ही आपके अकाउंट में पैसा आ जाए लेकिन आप पैसा ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसके लिए आपको फुल KYC करना होगा। आज मैं आपको फुल KYC करने का टोटल 3 तरीका बताने वाला हूँ। Number 1, just visit any nearby post office. आपको क्या करना है, अपने नज़दीक में किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाना है और वहां जाकर फिंगर से फुल KYC कर लेना है। Number 2, contact with your postman. अपने पोस्टमैन से कांटेक्ट करना है। अपने गांव में किसी से पता कर लीजिएगा और उससे पोस्टमैन का नंबर ले लीजिएगा, ठीक है, और उससे कांटेक्ट करके भी फुल KYC कर सकते हैं। नंबर 3, इसके लिए आपको क्या करना है, IPPB mobile banking इस एप्लीकेशन को ओपन करना है। ओपन करने के बाद 3 लाइन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पर आपको Contact us का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे तो India post payment bank का जो कस्टमर केयर का नंबर है वो नंबर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, 155299। इस पर आपको कॉल करना है। कॉल करके अपॉइंटमेंट बुक करना है तो पोस्टमैन आपके घर आएगा और घर आकर फुल KYC कर देगा, ठीक है। तो ये 3 तरीका है जिससे आप फुल KYC कर सकते हैं। तो India post payment bank का जो फुल KYC करने का प्रोसेस है वो ऑफलाइन ही है, फिंगर से ही आपको फुल KYC करना पड़ेगा। ऑनलाइन कोई प्रोसेस अभी तक नहीं निकला है। और फुल KYC कर लेने के बाद आपके सामने इस तरह का एरर नहीं आएगा। IPPB mobile banking से ईजिली पैसा ट्रांसफ़र कर पाएंगे। इसी तरीके से India post payment bank को फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम वगैरह में भी लिंक कर सकते हैं और उसके थ्रू भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो I hope आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करिए, शेयर करिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए।